पूलहर गाउं का वाड नमबर छे, अरलाखी प्रखन के फूलहर गाउं का वाड नमबर छे, तूमा या तब के घर के समीट गाउं, ये खरंजा आप देख सकते हैं तस्पिरों में, नितीश कुमार के सुशासन में, जिसको जहां थोरी सी जगा मिलती है बस लूट को अंजाम देने में लगाउं, और अधिकाडी कमिशन लेकर खामोश रहा, ये हरलाखी प्रखन्ड, ये फूलहर गाउं के वाड नमबर छो की तस्विर, न कोई देखने वाला, न कोई तोकने वाला, नलजल योजना का हाल भी आप देख सकते हैं, किस तरीके से उसके पाई को काहां रखा गया है, देख सकते हैं आप, और ये जो बोडिंग गारा गया है, वो कहां गारा गया है, जिस एक से खरंजा किया जा रहा है, किस कीट को भी आप देख सकते हैं, योजना कितनी परदरिस्ता है, इन तमाम और नेमित्ताओं के बावजूद परखंड प्रशासन और अधिकारियों की खामोशी सरकार को बदनाम करने के लिए तासी है, कभी कभी सरकारी योजनाओं में भी वो स्चाटने से कैसे प्यास बुस्ती है, वो आप यहां के मिट्टी वहां डाल करके दिखला रहे हैं, देख सकते हैं, ये सरकारी योजनाओं का हाल है, और जिनके जिम्मेवारी सरकार ने तैक कर रखी है, उनको इससे कोई लेना देना नहीं, लोग शिकायत भी करते हैं, तो शिकायत पर कोई अमल नहीं होता है, इसे में बड़ा सवाल ये है, कि आखिर इस अनियमित्ता पर रोक लेगेगी, तो कैसे.